बिसमिल्लाइ रख्मादे नहीं मस्सलाम वालेकूम आप देख रहे हैं अलताजी फूद और मैं हूँ आपके साथ आपका भाई सूफी आज आपका सूफी भाई लाया है आपके लिए वाईट वेजिटेबल बरियानी हम ये तैवली बरियानी पकाएंगे वेजिटेबल से बनाएंगे और इतनी अच्छी इतनी शांदार बनेगी कि आप बाकी सारी बरियानिया भोल जाएंगे ये वाईट वेजिटेबल बरियानी जब आप अपने सूफी भाई के कहने पर बनाएंगे खाएंगे ट्राइ करेंगे तो यकीन करें मज़ा आजेगा चस आजेगी सवाद आजेगा इतनी मज़ेदार ये वाइट वेजिटेबल बरियानी बनती है तो इसमें मिझे किन किन चीजों की दूरत पड़ेगी आईए वो मैं आपको बताता हूँ यहां पर मैंने तीन पाउ चावल लिये हैं और चावलों को मैंने दस मिनट पहले भगो लिया है जब तक मैं बाकी सारी चीजों की तियारी करूंगा तो चावलों को भीगे हुए 25 से 30 मिनट हो जएंगे तो चावल हमने 25 से 30 मिनट पहले भगोना होता है चावल मैं आपको बत आइकस के यह चावल हैं और बास पत्री चावल हैं. Бाकी चीज़ें मैं आपको बताता हूँ. यहांवे नीने शिमला मिर्च लीत है. एक पॉ शिमला मिर्च लीत है और इस तरह से बरीक बरीक काटा है और इसके मैंने बीज नहीं लीत. मुंग रहे हैं एक पाउ, गाज रहे हैं एक पाउ, मतर हैं एक पाउ, यहां बे मैंने एक पाउ आलू लिये हैं और आलू को इस तरह से मैंने बरीक बरीक लंबा लंबा काटा है जैसे हम चिफ्स के लिए काटते हैं एक पाउ मैंने बंदगों भी ली है पुदीना लिया है आदी गठी ये पुदीने की है हरी मिर्चों को मैंने कूट लिया है और तीन टेबल स्पून मैंने हरी मिर्चें ली है आप हजबे जाइका ले सकते हैं ये है चिली सॉस तीन टेबल स्पून लिया है सफैद जीरा है, एक टी स्पून काली मिर्च है, एक टी स्पून सफैद मिर्च है, एक टी स्पून दो बड़ी लाचिया है, डाल चीनी है, तेज पता है और जैफल, जैवत्री, बादियान और सब्जलैची चार दाने सब्दलेची के हैं और बाकी मैंने थोड़ी थोड़ी एक एक पीस लिया है हाफ टी स्पून यहाँ पे मैंने चाइनिस नमक लिया है और एक टी स्पून नमक लिया है यहाँ पे फिर मैंने एक टी स्पून चाइनिस नमक लिया है और दो टेबल स्पॉन मैंने नमक लिया है ये भी मैं आपको बताऊंगा कि अलग अलग तूल लिया है यहाँ पे मैंने चिकन क्यूब लिया है और इम्बली का पानी लिया है यहाँ पे तो यह मज़दार किसम की रेसिपी बने की कैसे आपने वीडियो में एंड तक रहना है अपने सूफी भाई के साथ लेकिन शुरू करने से पहले आपसे रिक्वल्स है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो मेरे चैनल को सब्क्राइब करने क्योंकि आपका बाई लाता है आपके लिए रुज़ानना पड़ी ही मज़दार किसम की रेसिपी तो चलें फिर शुरू करते हैं सबसे पहले मैं क्या करूँगा कि मैंने मटर जो हैं इनको मैं उबाल लूँगा यहां एक पतीली में मैंने मटर डाल दी हैं मटरों को मैंने उबालना है इतनी देर के मटर हमारे गल जाएंगे अब कई ऐसे होते हैं मटर 7-8 मिंट में भी गल जाते हैं बाद अकात मटर 15 मिंट भी ले जाते हैं मुख्तलिफ इलागों के मुख्तलिफ टाइम में गलते हैं और ये जो मुंग्रे हैं मुंग्रों को भी मैंने वॉयल करना है तो मुंग्रों को भी मैं एक पतीली में डाल दूँगा इनको भी मैंने वॉयल करना है और मुट्रों को भी मैंने वॉयल करना है इनको अलग अलग वाइल करना है एक साथ हम वाइल नहीं करेंगे यह उबलते हैं गलते हैं तो फिर मैं बताओंगा कि नेक्स टेप हम क्या करेंगे मतर भी गल चुके हैं और मुंग्रे भी गल चुके हैं मुंग्रे जो हैं वो 10 मिनट में गले हैं और यहां एक पतीली में मैंने 2 लिटल पानी रख दिया है पानी अबलेगा तो मैंने इसमें चावल डालने है और अबी मैं बताता हूँ कि इसमें हमने क्या कुछ डालना है यहां यह जो मेरे पास शिमला की मिर्च है इसको मैं ओयल में डाल जूँगा और इसको मैं फ्राई क करेंगे यहां में मैंने चाइनिस नमक और नमक को मिक्स कर लिया है जो मैंने आपको बताया था हाफ ती स्पून मैंने चाइनिस नमक लिया था और एक टेबल स्पून मैंने नमक लिया था इसको मैंने मिक्स कर लिया है इसको मैं इसमें शामिल कर दूंगा थोड़ा सा डालू है, इसी oil में मैं गाजीयें डाल दूंगा, गाजीयें भी फ्राई हो गईया ये दिखें गाजनों को मैंने फ्राई कर लिया है, इनकों भी मैं ओवियरें से निकाल लूँँ वैजादा फ्राई नहीं करना, ये बहुत जल्दी से फ्राई हो जाती है, अब जो इसको भी मैंने फ्राई कर लिया है इसको भी निकाल लूँगा मैं आलू जो है इनको भी मैंने फ्राई करना है लेकिन आलू को जो है मैं जरा गोल्डन ब्राउन करूँगा इसको हम थोड़ा ज्यादा ब्राउन करेंगे बाकी सबगीां आए जो इनको मैंने 177 और आलो जब तक हमारे गोल्डन ब्राउन होंगे इतनी दिर हमने इसको फ्राई करना है यहां जब तक आलो गोल्डन ब्राउन हो रहे हैं मैं आपको बता देता हूं उसके जो चावलों के लिए मैंने पानी रखा है इसमें जो चीजें मैं शामिल करूंगा भड़ी लाची डाल चीनी तेज पत्ता जैफल जैवत्री बाद्यान और सब्द अलाची ये इस पानी में शामिल कर दूँगा पानी बॉाइल होगा तो फि के से गोल्डन ब्राउन हुए है इनको भी अब मैं निकाल लूँगा मूंग्रो को भी हमने फ्राई करना है मूंग्रे फ्राई हो गए हैं मूंग्रो को सिरफ 30 सेकंड के लिए फ्राई करेंगे क्यूंकि एक ओईल भी हमारा काफी गरम हो चुका है और इसको हमने ज्यादा मैंने इसको फ्राई कर लिया है साब्राई हो चुकी हैं मैंने पानी रखा चाले लिए मैं थोड़ी हो झा कहले उपानी पान ले पचापा च्वजए लिया है प्राइब करके मैं ओइल में ही रहने दूँगा इसको हमने ओइल से निकालना नहीं है इसको मैंने तकरिबन 30-40 सेकिंड फ्राइब दिया है ये देखें पानी जब इस तरह से अच्छी तरह उबलाएगा तो हमने इसमें चावल अड़ करने है चावल डालने के बाद अब इस अच्छा नहीं गिलेंगे चावल हमारे तूटेंगे नहीं और फिर हमने इसको एक खसूसी दम लगाना है दम लगाते वकत हमने इसको तैबी लगानी है तो आपने वीडियो में अई तक अपने सुभी बाई के दाद रहना है चावल हमारे बॉइल हो चुके हैं पांच मिन मैं इसको ओईलिंग कर दी है अब बारी है तैय लगाने की चावलों की एक लेयर मैं लगाऊंगा इस तरह से यह देखें चावलों की मैंने एक लेयर लगा दी है पतीली में बिलकुल बराबर करके आपने इस तरह से लगानी है यह जो मैंने मिर्चें फ्राई करके रखी है मिर्चों की थोड़ी सी मैं लेयर लगाऊंगा इम्विली का पानी इसकी एक लेयर लगाई है दो टेबल स्पून ये डाल दिया है चिली सॉस दो टेबल स्पून मैं चिली सॉस की एक लेयर लगा दूँगा इस तरह से फिला के यहां पे जो मैंने गाजने फ्राई करके रखी थी यह गाजने भी इस पे हम बिचा के फिला के डाल देंगे अब यह जो काली मिर्ची है इसको मैं इस तरह से डाल दूँगा सफैद जीरा यह भी इस तरह से मैं फिला के और ये जो white मिर्चे हैं ये भी इस तरह से फिलाके आप अपनी असानी के लिए इसको mix करके भी इसमें डाल सकते हैं ऐसे मैं इसको mix कर लूँगा और दुबारा ताके मिझे ये सारा डालने में असानी होगी अब इसमें मैं चावलो की एक layer लगाऊंगा ये देखें चावलो की मैंने इस तरह से layer लगा दिया है अब जो ये मटर हैं ये डाल दूँगा सारे ये नि हमने एक-एक layer पे एक-एक सबजी डालनी है पोदीने का पत्ते डाल दूँगा थोड़े से फिर मैं इंबली का पानी डाल रहा हूँ थोड़ा सा डाला है फिर कैचप एक टेबल स्पून डालूँगा सोरी कैचप नहीं ये चिली सॉस है फिर चावलो की एक layer लगाऊंगा ये जो मूंग्रे फ्राई करके रखे थे अब मूंग्रे डाल दूँगा फिर इंबली का पानी एक टेबल स्पून हलका सा ये जीरा काली मिर्च और सफैद मिर्च फिर एक चावलो की layer लगाएंगे अब ये जो शिमला मिर्च फ्राई करके रखी थे ये इसमें डाल देंगे फिर से इंबली का पानी और चिली सॉस फिर से ये सफैद जीरा काली मिर्च और वाइट मिर्च ये मैंने डाल दी है अब यहाँ पर जो मैंने हरी मिर्चें फ्राई करके रखी थी इस दफ़ा मैं ये सारी हरी मिर्चे डाल दूँगा अब फिर से चावलो की एक layer लगाउंगा ये जो मैंने आलू फ्राई किये थे ये आलू भी इसमें मैं डाल दूँगा बंगो भी जो फ्राई करके रखी है ये भी डाल देंगे उदीना ये भी मैं इसमें डाल दूँगा काली मिर्चें सफैद जीरा और वाइट मिर्चें ये भी डाल दी मैंने इसमें आप जो बाफी चाफल रहें गूँएं वो इनके वपर बचाएंगे ओर इनको दम देंगे दम किस तहां से देना है ये भी मैं आपको बताता हूँ एक रुमाल गीला करके मैंने रखा है इस रुमाल को मैं पतीली के ओपर इस तरह से बिचा दूँगा रुमाल इस तरह से भी छाके धकन मैं इसके ओपर इस तरह से दे दूँगा और यहां पे मैंने रुमाल को इसके ओपर ऐसे कवर कर दिया है और पराद दे दी है कितनी देर में हमारे चावल दम आएंगे तो चावल अच्छे और खिले-खिले दाना बनेंगे और ये white vegetable बिर्यानी बन के किस तरह से लगेगी आपने वीडियो में अटक अपने भाई के साथ रहना है चावल हमारे दम आ चुके हैं 20 मिनिट मैंने चावलों को दम लगाया है ये देखें माशाला कितने जबरदस चावल बन कर त्यार हुए हैं कितना जबरदस दम आया है इनको ये देखें चेक करें आप माशाला कितनी जबरदस वेजीटेबल बिर्यानी बन कर त्यार हुई है ये देखें माशाला ये देखें माशाला कितने जबर्दस्त वेजिटेबल बरियानी बनी है कैसे खिले खिले दाना दाना चावल बने है और इनकी खिशबू माशाला से बड़ी जबर्दस्त है यह देखें जी माशाला, अल्हमदुलिल्ह, कितनी जبرदस्त white vegetable बर्याइनी बने कर तियार हुई है, यह बड़ी मज़दार रेस्पी है और बनाना बड़ा ही सिम्पल, बड़ा ही असान है बड़े असान तरीके से यह बने कर तियार हो जाती है, तो इस तरह से अपने صोफी ब का भी इजार जरूर कीजेगा अपना ख्याल रखें दुआओं में याद रखें अपने सूफी भाई को इजाज़त दीजिए फिर मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ अल्ला हाफ़ेश